आगे बढ़ने से पहले हमारे आपसे प्रार्थना है आप टेली का अधूरा ग्यान प्राप्त करना चाहते हैं या उसके विद्वान बनना चाहते हैं यदि आप अकाउंटेंट या विद्वान बनना चाहते हैं तो हमारा आपसे निवेदन है इस वीडियो सिरीज की सभी वीडियोस को एक एक करके क्रमानुसार ही देखें वीडियोज को क्रमा नुसार देखने के दो तरीके हैं पहला है हमारी वेबसाइट द्वारा और दूसरा हमारे यूट्यूब चैनल की प्ले लिस्ट द्वारा टैली के इस वीडियो सिरीज के आज के अध्याय में हम आपको बताएंगे टैली में नई कमपनी बनाना इसके पहले वाली वीडियो में हमने आपको टैली सॉफ्ट्वेर डाउनलोड करना और इंस्टॉल करना बताया था आज हम आपको बताएंगे टैली में हिसाब किताब मैंटेन करने के लिए नई कमपनी कैसे बनाते हैं साथ ही कुछ अन्यमहत्वण जानकारियां भी देंगे आगे बढ़ने से पहले आपसे एक निवेदन है यदि आप इस वीडियो का सही लाव लेना चाहते हैं तो जैसा आपको वीडियो में बताया जाए ठीक उसी तरह दो-तीन बार प्रैक्टिस ज़रूर करें आए सबसे पहले Tally उपन कर लेते हैं उसके लिए Tally के आईकॉन पर जाकर माउस के लेब बटन से डबल क्लिक करें और यदि आईकॉन दिखाई नहीं पढ़ रहा है तो Start बटन पर जाकर क्लिक करें Search पार में टाइप करें Tally ऐसा करते ही उपर टैली दिखाई पड़ेगा जो की सिलेक्टेड होगा एंटर प्रेस करें या टैली पर पॉइंटर ले जाकर माउस से क्लिक करें यदि आप लाइसेंस्ट टैली सॉफ्टवेर उप्योग कर रहे हैं तो सीधे टैली सॉफ्टवेर खुल जाएगा और यदि आप टैली का एजुकेशनल वर्जिन उप्योग कर रहे हैं तो इस तरह की विंटो दिखाई पड़ेगी यहाँ आप कीबोर्ड पर आल्ट और डब्ल्यू की एक साथ प्रेस करें देखिए टैली ओपन हो गया है इसमें राइट साइड में आप कंपनी इन्फो मैन्यू में कुछ ऑप्शन्स देख रहे हैं इसमें हम सबसे पहले क्रियेट कंपनी को समझेंगे क्रियेट कंपनी में जाने के तीन तरीके हैं पहला माउस से उस पर क्लिक करें दूसरा डाउन एरो से create company पर जाएं और enter press करें और तीसरा जो सबसे सरल है यह देखे create company में C capital है और bold भी है यानि यह इसका shortcut है यदि आपको shortcut confirm करना हूँ तो एक तरीका है आप डाउन एरो से create company पर जाएं देखे अब C लाल रंग का दिखाई पड़ रहा है तो अब हम आगे बढ़ने के लिए C प्रेस करेंगे ध्यान रखें टैली भी काम करते समय किसी भी option पर जाने के लिए यही तरीके है C प्रेस करते ही company creation window आ गई है यहाँ आपको अपनी company का नाम देना होगा नाम टाइप करने के बाद आगे बढ़ने के लिए enter या tab की प्रेस करें यह देखिए primary mailing details के अंतरगत mailing name में वही नाम आ रहा है जो हमने उपर टाइप किया था enter या tab की प्रेस करके address में अपनी company का पूरा पता टाइप करें आपकी जानकरी के लिए बता दें कि primary mailing details में आप जो भी details देते हैं tally में कोई भी print निकालने पर वो उस print पर दिखाई पड़ती है यहाँ एक मतफुन बात और ध्यान रखें tally में सभी जगह आगे बढ़ने के लिए enter या tab की का उप्योग किया जाता है और मान लीजे आपको लगा कि पहले कोई गलती हो गई है तो पीछे जाने के लिए backspace की का उप्योग किया जाता है enterprise करते हुए आगे पढ़ें country के आगे by default इंडिया selected रहता है यदि आप और किसी country में है तो उसे select करने के लिए right side में list of countries आ रही है आप अपने देश के नाम का पहला अक्षर type करें जैसे हमने type किया s तो देखे उस अक्षर से प्राणब होने वाले सभी देशों के नाम यहां दिखाई पढ़ रहे हैं आप अप या down arrow से उस पर जाकर enter press करें हम इंडिया ही select कर रहे हैं अब state में अभी बताए गए तरीके से state का नाम select करें पिन कोड में अपने शहर का पिन डालें अब यहां अपना phone number डालें अगर आपके पास phone number नहीं है तो इसे blank छोड़ने यानि skip करने के लिए enter press करें इसी तरह मांगी गई details भड़ते हुए आगे पढ़ते जाएं financial year begins from के सामने अभी जो financial year चल रहा होगा टैली खुदी उसके आरंभ होने की तारीक यहां पर दे देगा बारत में financial year एक अप्रेल से आरंभ होकर 31 मार्च को समाप्त होता है और हम financial year 2020-21 का हिसाब किताब इस company में रखना चाहते हैं तो यहां हमें तारीक एक अप्रेल 2020 ही चाहिए जो की दिखाई पढ़ रही है enterprise करके आगे बढ़ेंगे इसके बाद आप देख रहे हैं इसमें वो ही तारीक आ रही है जो हमने उपर डाली थी आप चाहें तो इसे बदल भी सकते हैं आईए पहले उसका कारण समझ लेते हैं हम financial year 2020-21 में company बना रहे हैं और financial year का आरंभ हो रहा है 1 अप्रेल 2020 से तो यह तो सही है पर हमारी जो company है वो शुरू हो रही है 1 जुलाई 2020 से यानि हम जो company बना रहे हैं उसमें हिसाब किताब 1 जुलाई 2020 से रखने वाले हैं तो यहाँ पर हम यही तारीख डालेंगे इसे यह होगा कि यदि हम इस company में अंजाने में भी इससे पहले के period में कोई transaction record करने का प्रयास करेंगे तो वो record नहीं होगा हम यहाँ तारीख 1 जुलाई 2020 डाल रहे हैं यहाँ पर हम security control के options को छोड़कर आगे पढ़ रहे हैं इसके बाद हम base currency information में भी कोई changes नहीं कर रहे हैं इसका कारण यह है कि यह हमारी जरूरत के हिसाब से ठीक है यहाँ पर हम आपको बता दें कि जो options अभी यहाँ पर जरूरी नहीं हैं वो हमने छोड़ दिये हैं जैसे कि tally, vault, password, security control इन्हें हम बाद में समझाएंगे इसके अलावा directory, mailing name, base currency information आदी की details भी हम बाद में आपको बताएंगे एंटर प्रेस करते हुए आगे पढ़ें देखें, यहाँ accept वाली छोटी window आ रही है आपने जो details दी हैं वे फिर से check कर लें यदि ठीक हैं तो एंटर प्रेस करके या yes के लिए y प्रेस करके इसे accept कर लें और यदि आपने जो details भरी हैं उन्हें accept नहीं करना चाहते हैं तो no के लिए and प्रेस करें या फिर escape की प्रेस करें ऐसा करते ही आप प्रारंभी के स्थिती में आ जाएंगे अब यदि आप कुछ परिवर्तन करना चाहते हैं तो कर लें फिर आगे बढ़ें एक बाद ध्यान रखें यादि आप कोई भी विंडो चोड़ना चाहते हैं तो escape की का उप्योग करें इसी तरह आप किसी भी विंडो को accept करना चाहते हैं तो उसके लिए short cut की है control और A की इन्हें एक साथ प्रेस करें हम control और A की को प्रेस कर रहे हैं कमपनी बनते ही कुछ इस तरह की विंडो दिखाई पड़ेगी एक बार escape की प्रेस करें देखे हम gateway आफ टैली पर आ गए हैं पहले यहाँ company info menu था पर इस बार window दूसरे type की दिखाई पड़ रही है वह इसलिए क्योंकि अभी हमने जो company बनाई है वह खुली हुई है देखे हैं यहां bold अक्षरों में उसका नाम दिखाई पड़ रहा है और उपर के और current period में जिस period में यह company खुली है वह दिखाई पड़ रहा है current date में आप 1 July 2020 देख रहे हैं यह वही तारीक है जो हमने company बनाते समय books beginning from में ली थी date of last entry के नीचे कोई तारीक नहीं आ रही है उसके इस्थान पर no vouchers entered लिखा है क्योंकि अभी हमने इस company में कोई transaction record नहीं किया है जब हमको यह transaction record कर देंगे तो आखिरी transaction की जो date होगी वो यहाँ पर दिखाई पड़ेगी हम एक company और बनाना चाहते हैं पर उसके पहले कुछ महत्पून बातों को समझ लेते हैं यह दिखिए यहां right pen में date के आगे f2 लिखा है इसका मतलब है यदि आप current date बदलना चाहते हैं तो function key f2 press करें इसी तरह जब भी किसी function key के नीचे एक underline हो तो इसका मतलब है कि alter के साथ उस function key को press करें और जहां function key के नीचे दो underlines हो उसका मतलब है कि control के साथ उस function key को press करें चलिए अब एक और नई company बना लेते हैं देखिए right pen में company info लिखा है और उसके आगे f3 और underline है तो जैसा भी हमने आपको बताया था company info में जाने के लिए alter और f3 keys को एक साथ press करना होगा हमने alter और f3 press किया तो देखिए ये window आ रही है यहां हमने create company के लिए c press किया यहां पर company का नाम और details डाल देते हैं financial year begins from में हमने एक अप्रिल 2020 टाइप किया है दिखिए books beginning from में भी यही तारीख आ गई है हम इसे ही रहने देते हैं enterprise करते हुए आगे बढ़ेंगे और company को accept कर लेंगे अभी हमने जो नई company बनाई उसका नाम बोल्ड अक्षरों में दिखाई पढ़ रहा है और उपर के और current period में जिस period में यह company खुली है वो दिखाई पढ़ रहा है current date में आप एक अप्रेल 2020 देख रहे हैं यह वही तारीख है जो हमने company बनाते समय books beginning from में ली थी अब हम एक एक करके दोनों companies को बंद कर देते हैं उसके लिए alter और F1 एक साथ press करें यह देखिए close company के window आ गई है और अभी tally में जितनी भी company खुली हैं उनके नाम दिखाई पढ़ रहे हैं आप जिस company को बंद करना चाहते हैं उस पर जाकर enter press करें देखिए list of selected companies में से वो company चली गई है इसी तरह हम alter और F1 प्रेस करके यह company भी बंद कर देते हैं इस window को छोड़ने के लिए quit option है और यहां इसके shortcut key है Q, keyword पर Q प्रेस करें अब हम tally बंद करना चाहते हैं तो control और Q एक साथ press कर रहे हैं इस वीडियो में आपने नई company बनाना और कुछ अन्य महत्पून बातों के बारे में जाना अगले वीडियो में आप जानेंगे company को select करने, बंद करने, alter करने और delete करने के बारे में प्रेस को एक सकते अन्य में मैं आप प्रेस भ्रेस याल वीडियो j